Hello everyone, welcome to RARA. दोस्तों, आज मैं बात कर रही हूँ मेरे empty Products की और काफ़ी टाइम बाद मैं ये वीडियो लेकर के आई हूँ, आप यहाँ देख सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, कलर बार का ये on the go nail lacquer remover जो ट्रैवल वाइप्स हैं ये फिनिश हो गया है एंड ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, इसको आप चाहें तो रीपर्चेज कर सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं बायोडर्मा के H two O micellar water ये, और इसके साथ में यहाँ पर सेंसिबियो टोनिक, जो कि ये एक टोनर है। तो ये यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने कितना ज़्यादा इसको इस्तेमाल किया है, कितना ज़्यादा इसको फिनिश किया है। ये बहुत ही अच्छा लगा मुझे मेकअप रिमूव करने के लिए, मैं हर किसी को रेकमेंड करूँगी। साथ ही यहाँ पर है बायोडर्मा एटोडर्म इंटेंसिव जेल मूजेंट, जो कि मुझे बहुत ही अच्छा लगा। लाइक इसको आप face wash and body wash both तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। अल्ट्रा सूदिंग फोमिंग जेल है, ब्लू टेक्सचर में आता है और इसको मैंने करंटली अपने लेटेस्ट स्किन केयर रूटीन में दिखाया था। मेरे पास अभी इसका फ्रेश पीस जो है रखा हुआ है स्किन केयर रूटीन में और इसको भी आप ले सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं रिफ्रेशिंग एंड क्लेरिफाइंग टोनर है हिमालय का, इसे आप चाहें तो ले सकते हैं, अदरवाइज आप इसके ऑप्शन में बहुत सारे टोनर सेलेक्ट कर सकते हैं। मेरे चैनल पर आपका टोनर्स का बहुत सारा जो है कलेक्शन videos मिल जाएंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं पतंजलि का केश कांति हेयर कंडीशनर, बालों के डैमेज को कंट्रोल करता है। It's nice. ये 65 टू 70 रुपीज में आता है। ये काफी अफोर्डेबल, काफी काफी ज्यादा अच्छा वर्क करता है। और मैंने पतंजलि का जो ये कंडीशनर है बहुत ही ज्यादा टाइम रीपर्चेज किया है। कलर बार का ड्रीम कम ट्रू जो फ्रेग्रेंस मिस्ट है, ये भले ही 450 का है, मगर आप इसकी बॉटल का साइज देखिए, इसकी प्रोडक्ट क्वांटिटी इतनी अमेजिंग, इतनी ज़्यादा आती है। एंड इसको जब भी मैं अप्लाई करती थी मुझसे कोई ना कोई पूछता था कि मैंने क्या ऐसा खुशबू का इस्तेमाल किया है, ये कितनी ज़्यादा भीनी भीनी खुशबू देता है, आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। इसके अनदर वेरिएंट्स के बारे में मैं नहीं कह सकती, मैं इसी के बारे में कह सकती हूँ क्योंकि मैंने यही ट्राई किया है। मंत्रा का गुलाब अर्क, ये मैंने गुलाब जल जाने कितनी बार परचेज किया है। कॉस्टली है, 650 की बॉटल आती है I think so, लेकिन हाँ ये बहुत अच्छा रोज वाटर है and I love rose water. मेरे डेली स्किन केयर रूटीन में मुझे लगता है कि रोज वाटर मैं कभी स्किप नहीं करती। विश केयर का ये 100% pure and natural rose water जो है ये भी काफी अच्छा है, इसे भी आप एवरीडे फेस टोन करने के लिए यूज कर सकते हो, ले सकते हो। मामा अर्थ का rose face toner is also awesome, ये भी एक बहुत अच्छा टोनर है त्वचा के लाइक पोर टाइटनिंग के लिए। साथ में आप यहाँ ये मिनी परफ्यूम देख रहे हैं, ये नायका के मिनी परफ्यूम है, ये खाली हो चुके हैं। अब आते हैं यहाँ पर ये फेस मास्क के बारे में। तो ये जो आप देख रहे हैं खाली बॉटल, ये जस्ट हर्ब का है एंड ये फिनिश हो गया है, बट ये काफी अच्छा था, बट मैं इसे रीपर्चेज नहीं करूंगी। यहाँ बात करती हूँ मामा अर्थ के टी ट्री हेयर मास्क की और मामा अर्थ के apple cider vinegar hair mask की। तो ये हेयर मास्क तो मामा अर्थ के बहुत ही औसम होते हैं और भाई मेरे बालों को तो ये बहुत अच्छा सूट करते हैं, बहुत बढ़िया तरीके से काम करते हैं तो मैं तो इन्हें बार बार लेना चाहूँगी। और इसी के साथ में यहाँ पर मामाअर्थ का राइस वाटर हेयर मास्क तो मामाअर्थ के सभी हेयर मास्क बहुत ही अच्छे हैं। और नायका नेचुरल्स का जो ये विनेगर हेयर मास्क है, vinegar and ginger apple cider vinegar, ये ये भी अच्छा है। ये भी बालों को बहुत स्मूथ बनाता है। बायोटिक का musk root fresh growth nourishing treatment pack जो है, देखिए मैंने आपको हर एक हेयर मास्क का डेमो बहुत ही डिटेल में दिखाया है। तो प्लीज़ परेशान मत होइएगा, चैनल पर जाकर के आप इंडिविजुअल वीडियो देख सकते हैं, आपको बहुत ही पसंद आएँगे। यहाँ पर प्लम का बॉडी लव इन वनीला वाइब्स, ये आप बॉडी स्क्रब देख सकते हो। ये आपकी त्वचा को जेंटली एक्सफोलिएट करता है, इसे आप बिल्कुल ले सकते हैं। और बायोटिक का ये हेयर मास्क जो है ट्रीटमेंट है ट्रीटमेंट ये भी ले सकते हैं आप। इसके अलावा यहाँ पर सीरी एक्सपर्ट के ये आप देख रहे हैं, दो शैम्पू फिनिश हो चुके हैं। तीन हेयर मास्क जो है फिनिश हो चुके हैं एब्सोल्यूट रिपेयर के। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मैं कितना हेयर मास्क लगाती हूँ। साथ ही नायका का ये आ, देख सकते हैं हेयर मास्क फिनिश हो गया है। इसका आउटर पैकेजिंग जो है रिमूव हो गई है। आई थिंक ये अनियन हेयर मास्क था। और आपको बता दूँ कि ये जो प्रोफेशनल फॉर्मूला आता है सीरी एक्सपर्ट लॉरियल में तो आप ये एंड मतलब इसमें कई सारे वेरिएंट आते हैं, लेकिन ये वाला हेयर मास्क ट्राई करके देखिएगा, ये एक्चुअली बालों को रिपेयर करता है, लेकिन थोड़ा कॉस्टली है, मगर बहुत ही कम प्रोडक्ट इस्तेमाल होता है। साथ ही यहाँ है मामाअर्थ का tea tree rice water and इसका पूरा कंडीशनर एंड शैम्पू का पेयर है, तो ये फिनिश हो चुके हैं और ये शैम्पू कंडीशनर बहुत ही बढ़िया रहे। बहुत टाइम पहले मैंने आ, आ, वीडियो किया था एम्प्टी का, तो आप परेशान मत होइएगा, ये एक महीने के नहीं है प्रोडक्ट, बहुत टाइम लगा है इनको फिनिश होने में। साथ ही नायका नेचुरल्स के आप शैम्पू देख रहे हैं, रीठा शिकाकाई का लेटेस्ट लॉन्च था and fermented rice water and bamboo shampoo, ये दोनों फिनिश हो चुके हैं। इसके कंडीशनर थोड़ा थोड़ा बाकी हैं तो वो मैंने अभी बाथरूम में रखे हुए हैं। और लॉरियल का ये ड्रीम लेंथ शैम्पू थोड़ा फिनिश हो गया है, लेकिन थोड़ा मतलब ये फिनिश हो गया है, कंडीशनर इसका थोड़ा सा बाकी है और लीव इन क्रीम भी बाकी है। और नायका का ये एप्पल साइडर विनेगर कंडीशनर और शैम्पू दोनों ही फिनिश हो चुके हैं। साथ ही आप यहाँ देख सकते हैं लॉरियल का एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सीरम जो है, इसकी दो बॉटल ऑलरेडी फिनिश हो चुकी है, ये थर्ड बॉटल है। फोर्थ बॉटल में बहुत थोड़ा सा बचा है दोस्तों। स्किन लव का pure skin lightening and whitening जो फेस वॉश है, ये काफी अच्छा है, लेकिन मैं ये कहूँ कि आप इसे विंटर में यूज करिएगा, बहुत बढ़िया रिजल्ट देगा। स्किन क्राफ्ट में दोबारा रीपर्चेज नहीं करूँगी अभी। यहाँ पर है ये pure rose water from herb extract and ये बहुत ही बढ़िया ब्रांड है। लाइक ये रोज वाटर बहुत अच्छा है, अफोर्डेबल है, मेड इन इंडिया है, आप जरूर ट्राई कर सकते हैं। ऑर्गेनिक का अगर आपको मिल जाए स्पेंसर वगैरह में तो आप ट्राई कर सकते हो। प्लम का ये बॉडी लविन जो हवाइन रुम्बा जो बॉडी मिस्ट है। ऑफ कोर्स ये मस्ट है प्रोडक्ट है for summers, okay, not for winters. और आप यहाँ देखिए हिमालय नीम के ये पैकेट देखिए कितने फिनिश हो चुके हैं, कितने सारे मैंने स्टॉक कर रखे हैं, बिकॉज ये फेस वॉश बहुत ही बड़ा सेवियर है, इसको मैं हमेशा लेती ही हूँ। ट्रैवल में तो ये फेस वॉश काफ़ी काम आता है क्योंकि दूसरे लोगों को भी अ, अगर किसी को पिंपल की समस्या है तो उनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो केयरिंग एंड शेयरिंग वाला फॉर्मूला ज़रूर अपनाना चाहिए ट्रैवलिंग में। आप यहाँ देख सकते हो बायोटिक का tea tree skin clarifying face wash भी अच्छा है, ये भी आप ले सकते हो। और हिमालय का neemfacewash travellers specially teenagers के लिए बहुत अच्छा है, ज़रूर ट्राई करें। अगर आपकी त्वचा बहुत डल ड्राई हो रही है और आपको कोई बढ़िया फेस वॉश चाहिए जो आपकी त्वचा पे किसी प्रकार का लाइक कोई भी इरिटेट ना करे आपकी स्किन को और किसी भी प्रकार से रिएक्शन ना हो, बायोडर्मा सेंसिबियो जेल मूजेंट ये पिंक वन जो है ये बहुत ही अमेजिंग है, आप ट्राई करिएगा। करंटली मैं इसी को यूज कर रही हूँ। और बायोटिक का ये bio basil and parsley purifying body wash अच्छा है, आ, बहुत अच्छा है मैं ये कहूँगी, लेकिन समर्स के लिए और मानसून वेदर के लिए। प्लम का green tea alcohol free toner pore tightening के लिए अच्छा है, डेफिनेटली आप ट्राई कर सकते हो फॉर समर्स। एंड कलबार का floral breeze hand wash is must have, और इसमें जितने वेरिएंट आते हैं वो मस्ट हैव हैं, दोनों के रिव्यू मैंने किए हैं। हिमालय का tan removal orange face scrub अच्छा है, लेकिन फेस स्क्रब और भी बहुत अच्छे अच्छे मार्केट में अवेलेबल हैं, आप देख सकते हो। और पी सेफ का ये intimate wipe, natural intimate wash, sorry, ये एंड इंटीमेट वाइप्स जो है आपके किट में होने चाहिए। अगर आप एक फीमेल हो, आपके पास पी सेफ के ये दो प्रोडक्ट जरूर होने चाहिए, ये बहुत ही ज्यादा काम आते हैं। और आप हाइजीन का थोड़ा ध्यान रखें। बायोटिक का ये Biotique morning nectar body scrub face scrub जो है क्लीन हो चुका है, क्लियर हो चुका है, खत्म हो चुका है, लेकिन ये काफी अच्छा है, बट मैं इसे दोबारा नहीं लूंगी। इसका जो टेक्सचर है वो काफी थिक था। और कलबार का ग्लिटर वाइब सेल्फी मास्क अच्छा है, लेकिन ये बहुत कॉस्टली है, इसलिए मैं नहीं लूंगी इसे। मामाअर्थ का उबटन फेस वॉश पता नहीं कितने बार मैंने यूज किया और पता नहीं कितना मैं इसे और यूज करूंगी। एज अ बॉडी स्क्रब भी मैं इसे यूज कर लेती हूँ, दैट इज वाई। और मैट्रिक्स बायोलाज का जो ये smooth proof deep smoothing serum है ना दोस्तों, ये six in one oil serum है, लेकिन ये नॉन स्टिकी है। और अगर आपने कोई सीरम ट्राई करना है बालों को स्मूथ बनाने के लिए तो ट्राई दिस, ये इतना अमेजिंग है, मैं हर किसी को इसे सजेस्ट करती हूँ, लेकिन लोकल नहीं खरीदिएगा, ऑथेंटिक दुकान से खरीदिएगा। इसकी फर्स्ट कॉपी भी मार्केट में बहुत मिलती है। और बायोटिक का ये माउंटेन इबोनी जो सीरम है, इसको आप जरूर लीजिएगा, बहुत ही अच्छा है, फॉर फॉलिंग है और ये आपके बालों को वाइटलाइजिंग देता है। And Revital lift crystal clear त्वचा के लिए आपको लॉरियल का ये हियालुरोनिक एसिड सेरम ज़रूर ट्राई करना चाहिए। एंड इसकी मैं तीन बॉटल फिनिश कर चुकी हूँ। ना यहाँ पर आते हैं ये मामा अर्थ का onion scalp serum hair growth के लिए सुपर फ़ूड है ये। ज़रूर आप ज़रूर ट्राई करिएगा। मामा अर्थ के body wash ubtan vitamin C and Mamaearth tea tree body wash और यहाँ आप देख सकते हैं चारकोल साथ में मामा अर्थ का बॉडी वॉश फॉर किड आप मैंगो वेरिएंट देख रहे हैं। ये पाँच के पाँच जो बॉडी वॉश हैं, आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। बहुत ही अमेजिंग है और इसमें कोको वेरिएंट भी बहुत अच्छा है। वो मैंने गिफ्ट कर दिया मेरी सिस्टर को और यहाँ आप देख सकते हैं फियामा का शावर जेल जो कि पीच एंड एवोकेडो वेरिएंट है। साथ ही फियामा का आपको यहाँ मिलता है lemon grass and jojoba variant. ये बहुत ही लाइक ये तो मेरे कलेक्शन में है, ये चलता रहता है। लाइक कोई बॉडी वॉश जब समझ ना आए तो मैं यही ले लेती हूँ। कुछ नहीं तो बिग बाज़ार अगर जाती हूँ तो ये ले लेती हूँ क्योंकि वहाँ पे काफ़ी अच्छा डिस्काउंट रहता है इस पर पामोलिव का ये बॉडी वॉश यहाँ आप देख रहे हैं ल्यूमिनस ऑयल्स के साथ में आता है। इसके अलावा पामोलिव अरोमा मॉर्निंग टॉनिक ये भी बहुत अच्छा है। सो, लेकिन इन दोनों में आप मॉर्निंग टॉनिक ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। और इसके अलावा साथ में आप देख रहे हैं यहाँ पर कलर बार का ये बॉडी वॉश फ्लोरल ब्रीज ये अच्छा तो है पर एक्सपेंसिव है तो मैं नहीं सजेस्ट करूँगी आपको। प्लम का बॉडी लविन शावर क्रीम जो है वो अच्छी है बट हाँ ये भी कॉस्टली सी लगती है मुझे तो इसलिए ये भी मैं सजेस्ट नहीं करूँगी। बाकी अभी मैं प्रोडक्ट्स यूज़ कर रही हूँ, कुछ थोड़ा थोड़ा बाकी हैं। और मेकअप में तो देखिए बहुत कम प्रोडक्ट्स ही खर्च होते हैं और स्किन केयर और हेयर केयर ही ज़्यादा खर्च होते हैं। एंड फाउंडेशन वगैरह कुछ फिनिश हुए हैं तो उनके बारे में मैं मेकअप एम्प्टीज पे अलग से वीडियो बनाऊँगी, क्योंकि ये वीडियो फिर बहुत ही लंबी हो जाती है। आप लोग थक जाते हो, इरिटेट हो जाते हो इस वजह से। हालाँकि मैंने अपनी एकदम ऑनेस्ट ओपिनियन दी है। अब आते हैं यहाँ पर गोदरेज प्रोफेशनल्स का हनी मॉइस्चर मास्क है दोस्तों। ये मुझे एक गिफ्ट में मिला था जब मैं पैक के स्टोर पे गई थी कुछ परचेजिंग के लिए, तो स्टोर वालों ने मुझे ये कहा था कि आप ये ट्राई करके देखिए हमारी तरफ से। एंड ये काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में मिलता है, 500 ग्राम का पैक है, आप देख रहे हो कितना बड़ा, और ये बालों को इतना स्मूथ करता है, सिर्फ तीन मिनट लगाना पड़ता है शैम्पू कंडीशनर के बाद, एंड बहुत ही बढ़िया है। कलर सेफ है, लाइक बालों का कलर भी इधर उधर नहीं जाएगा। तो ये मैं आपको बोलूँगी अगर आपको मिल जाए तो आप ट्राई करके देख लीजिएगा। बाकी आप यहाँ देख सकते हैं सारे के सारे प्रोडक्ट। तो उम्मीद कर रही हूँ आपको मेरे एम्प्टीज में रिकमेंडेशंस पसंद आए होंगे, और मैं आपको नायका से प्रोडक्ट सजेस्ट करूंगी या फिर आप ऑथेंटिक स्टोर से लीजिए। आ, किसी भी ऐसी वैसी साइट से ना लें जहाँ से आपको फेक प्रोडक्ट मिले या फिर डैमेज या फिर एक्सपायरी डेट के प्रोडक्ट मिले। तो दोस्तों अपना भी ध्यान रखिए और अपने लिए भी चीज़ों का ध्यान रखिए, और मुझे फॉलो कर लीजिएगा फेसबुक इंस्टाग्राम पर। Thank you so much, bye bye and lots of love.